बच्चो आज हम चलते हैं भारत के उत्राखन राज्य के एक पहाड़ी गाउं में जिसका नाम है वार्सू उत्राखन के उत्तरकाशी जिले में गंगुत्री जाने वाले रास्ते पर समुत्र तल से पच्चिस सो मिटर के उंचाई पर यह गाउं बसा है यहाँ पर 20-25 घर ही है पहाड़ी छित्रों की घर बहुत छोटे होते हैं पहाड़ी छित्रों की इलाकों में समतल भूमी नहीं होने के कारण पहाड़ों की ढालों पर यह घर बसे हुए होते हैं और यहां की घर जो है मिट्टी और लकडी के बने हुए हैं और इनकी घरों की छते जो है धलवी होती है ताकि वर्सा का जल और बरफ का पानी आसानी से नीचे बह जाए। कुछ घरों की छते सपार्ट भी होते हैं, जहां पर मक्का को सुखाने और जानवरों के चाना रखने के लिए काम आते हैं, हमाले की छेतर में खेत बहुत कम होते हैं, तो यहां के लोग ऐसी जगे खोसते हैं, जहां पर चौड़ी घाटिया हो और पहाडों की ढाल जो है हलकी ढालों, जिससे कि वहां पर वो खेत बना सकें, और जहां पर इस तरह की जगे मिल जाती है, वहां पर इनकी बसाहाट हो जाती है, और इसलिए आपने देखा कि हमाले की छेतरे में जो घर जो होते हैं, वो थोड़े दूर दूर होते हैं, और उनकी बस्तियां जो होती हैं, सर्दियों के महने में बर्फ बहुत ज्यादा गिरती है, बारिश सामन्य होती है, बारिश के पाने से मिटी का कटाव बहुत ज्यादा होता है, और इस मिटी के कटाव को रोकने के लिए सिड़ी नुमा खेती की जाती है, और ये सिड़ी नुमा खेती क्या होती है? सिड़ी नुमा खेती में हम जो हैं पाहडों की ढाल में सिड़ियों के आकार का छोटे छोटे खेत विक्सित किये जाते हैं और इन खेतों में चावल, मक्का और फल और सबजियां उगाए जाती हैं यहां सबजियों की पैदावर बहुत होती है आपने पहड़ी अलू और शिम्लामिज का नाम तो सुना ही होगा इसके अलावा सेव, नाशपाती, अलू बुखारा, चैरी और खुबानी की वी फल बहुत अधिक मात्रा में उगाए जाते हैं